क्या है आपका फेज़रिंग? पानी पीएंग अगर आप नौ दिन तक लगबग आठ लीटर जतना कि कहा जाता है तो आपकी calorie उतनी burn होगी जितना की 8 km की jogging के बाद तो जो लोग वजन घटाना चाहते हैं उनके लिए तो पानी वरदान है सुबह सुबह खाली पेट पानी पीनी से फिर चाहिए वो गरम पानी हो या नॉमल पानी हो हमारा metabolism बहुत अच्छा होता है हम पूरे दिन active रहते हैं और energetic भी रहते हैं और एक और बात है हमारा जो मस्टश्क है वो कहते हैं 35-85% उसमें पानी होता है तो हम जितना पानी उसको देंगे वो उतना ही जादा शक्तिशाली होगा यानि कि उतनी अच्छी तरीके से हमारा brain function करेगा और हम उतना ही concentrate कर पाएंगे अपने काम में अगर आपको emotional eating की आदत है या फिर अपने खाने पीने वाले दोस्तों के साथ रहके आपको जबर दस्ती खाने की आदत है ओवर eating कर लेते हैं वो 41 प्रतिशत तक कम हो सकती है ऐसा हम नहीं कह रहे है ऐसा study कहती है और साथ में हमारी तवचा के लिए हमारे बालों के लिए पानी का पीना कितना ज़्यादा अच्छा है सोचिए ज़रा कि हमारे जो तवचा है वो बेदा खुबसूरत चमकती भी हो सकती है और गने मुलायम रेशमी बाल अच्छे पानी के सेवन से ही आ सकते हैं तो इसका ध्यान जरूर रखेगा कि आपको कम से कम तीन लीटर पानी यानि आर ग्लास पानी का सेवन रोजाना जरूर करना है